हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2020 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज शुरू की गई थी, जिसमें अपने पाँच मॉडल पेपर हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। आज दोस्तों अपना इसमें छः नंबर का मॉडल पेपर है। दोस्तों, प्रत्येक मॉडल पेपर में सिलेबस के अनुसार 150 प्रश्न दिए जाते हैं जो आपकी परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर नहीं किया है तो दोस्तों शेयर जरूर करें। अगर और अगर आपने पिछले पाँच मॉडल पेपरों का टेस्ट नहीं दिया है तो दोस्तों आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पे आपको फोल्डर मिल जाएगा राजस्थान पुलिस मॉडल पेपर के नाम से। प्लेलिस्ट में जाइए तो वहां पे आपको फोल्डर मिल जाएगा, तो आप वहां जाके पिछले पांच मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो रोजाना मेरे साथ में देते चले। मैं कम से कम भी आपको साठ मॉडल पेपर करवाऊंगा परीक्षा तक, ठीक है। देखिए, टोटल 150 प्रश्न आते हैं राजस्थान पुलिस कांस्टेबल के पेपर में, जिसमें से एक से लेके और 45 प्रश्न तक ये दोस्तों रीजनिंग के प्रश्न होते हैं। और ये रीजनिंग के प्रश्न दोस्तों मैं आपको लास्ट में कराऊंगा, जैसे ही अपने 150 प्रश्न हो जाएंगे कंप्लीट, उसके बाद में एक से 45 प्रश्न तक दोस्तों अपन रीजनिंग सोल्व करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे 46 नंबर से क्वेश्चन स्टार्ट कर रहा हूँ। देखिए, पहला प्रश्न है, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? तो प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? तो ये दूरी का मात्रक है। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, दूरी का मात्रक है। आगे देखिए, विद्युत की सबसे अच्छी सुचालक धातु है। विद्युत की सबसे अच्छी सुचालक धातु है तो वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों चांदी। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, पृथ्वी के सबसे नजदीक तारा है, तो यहाँ पे देखिए पृथ्वी के सबसे नजदीक तारा कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सूर्य। कौन सा है? सूर्य। दोस्तों पृथ्वी के सबसे नजदीक तारा है वो कौन सा है? वो है सूर्य। तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, दूध की शुद्धता का मापन करने वाला उपकरण है, यानी कि दूध की शुद्धता का मापन करने वाला उपकरण का क्या नाम है? तो उसका नाम है दोस्तों क्या? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों लैक्टोमीटर। क्या बोलते हैं उसको? तो उसको लैक्टोमीटर बोलते हैं। तो इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए, अल्जाइमर रोग का संबंध है, तो अल्जाइमर रोग का संबंध है वो किससे है? तो वो है दोस्तों मस्तिष्क से संबंधित है अल्जाइमर रोग। तो तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नीति निर्देशक तत्व भारतीय संविधान में कहां से लिए गए हैं? तो ये आयरलैंड से लिए गए हैं नीति निर्देशक तत्व। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। एक चीज दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं, देखिए दो घंटे का आपको ये पेपर मिलेगा परीक्षा में, मैं आपको मात्र और मात्र एक घंटे में ये पेपर करवा रहा हूं, इसलिए सभी को दोस्तों 150 के 150 प्रश्नों का आपको टेस्ट देना है मात्र एक घंटे में। एक घंटा आपका इसमें बच रहा है, अगर आप परीक्षा दोगे तो आपको दो घंटे मिलेंगे, एक घंटे में सब कुछ मिल रहा है दोस्तों, तो टेस्ट आपको पूरा देखना है, पता नहीं कौन सा प्रश्न है वो कहाँ काम आ जाए। ठीक है, देखिए बावन नंबर का प्रश्न है, भारतीय संविधान में हमारे देश का क्या नाम है? भारतीय संविधान में हमारे देश का क्या नाम है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है कौन सा? भारत का नाम दोस्तों इसमें क्या पूछा गया है? तो वो है इंडिया दैट इज भारत, यानी कि इंडिया ही भारत है। ठीक है, तो इंडिया का मतलब कुल मिला के इसमें भारतीय संविधान में हमारे क्या नाम दे रखे हैं? भारत और इंडिया दो नाम दे रखे हैं। ठीक है, तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, लोकसभा अध्यक्ष को शपथ कौन दिलाता है? लोकसभा अध्यक्ष को शपथ कौन दिलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें देखिए राष्ट्रपति, प्रोटेम स्पीकर या मुख्य न्यायाधीश या सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश क्या है? तो दोस्तों लोकसभा अध्यक्ष को कोई शपथ नहीं दिलाता, क्योंकि लोकसभा अध्यक्ष है वो दोस्तों लोकसभा सदस्य के रूप में शपथ ले लेता है, तो लोकसभा अध्यक्ष के रूप में कोई शपथ नहीं दिलाता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, धन विधेयक पेश किया जाता है, तो धन विधेयक कहाँ पर पेश किया जाता है? तो धन विधेयक केवल लोकसभा में पेश किया जा सकता है, तो इसमें अपना इसमें दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। जैसे अगर उपराष्ट्रपति को हटाना हो तो दोस्तों ये शक्ति सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा के पास में है। ठीक है, लोकसभा की सिफारिश के आधार पर राज्यसभा है वो उपराष्ट्रपति को हटा सकती है। ठीक है, लोकसभा उसको हटा नहीं सकती। और ठीक उसी प्रकार धन विधेयक है ये लोकसभा में ही पेश किया जाता है सबसे पहले, तो इसका राइट आंसर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हमारे सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? हमारे सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें शुक्र। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा शुक्र। आगे देखिए, काला महाद्वीप किस महाद्वीप को कहा जाता है? काला महाद्वीप किस महाद्वीप को कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अफ्रीका महाद्वीप को काला महाद्वीप कहा जाता है। एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अरब का संबंध है, तो अरब का संबंध है वो किससे है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों एशिया से। अरब का संबंध किससे है? एशिया से। तो एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, जलयानों का देश किस देश को कहा जाता है? जलयानों का देश दोस्तों जापान को कहा जाता है। दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा जापान। आगे देखिए, संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है?
संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है फुटबॉल से। ठीक है, संतोष ट्रॉफी का संबंध है वो किससे, किस खेल से है? तो फुटबॉल से है। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भारत में प्रथम जनगणना का प्रारंभिक वर्ष है। भारत में प्रथम जनगणना का प्रारंभिक वर्ष है तो वो कौन सा है? तो वो है अठारह में सर्वप्रथम जनगणना की गई थी भारत में। तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, बिहार का शोक कहलाने वाली नदी है। बिहार का शोक किसे कहते हैं? कोसी नदी को बिहार नदी का यानी कि बिहार का शोक कहते हैं, कोसी नदी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है, काजीरंगा अभ्यारण्य अवस्थित है। तो काजीरंगा अभ्यारण्य है वो कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों असम में। कहाँ पर स्थित है? असम में है ये काजीरंगा अभ्यारण्य। तो एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय विरासत किस पशु को घोषित किया गया है? राष्ट्रीय विरासत किस पशु को घोषित किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है हाथी को राष्ट्रीय विरासत घोषित किया गया है। तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चौंसठ नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए वर्ष 2020 के लिए आईपीएल नीलामी में ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज पैट कमिंस को सबसे अधिक कीमत 15.50 करोड़ रुपए में किस टीम ने खरीदा है? तो 15.50 करोड़ रुपए में किस टीम ने खरीदा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें, वो है कोलकाता नाइट राइडर्स ने। कोलकाता नाइट राइडर्स ने दोस्तों पैट कमिंस को सबसे अधिक कीमत पर खरीदा है 15.50 करोड़ में। तो इसमें दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, माइंड मास्टर्स शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है? माइंड मास्टर्स शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है विश्वनाथ आनंद। चार नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा विश्वनाथ आनंद। आगे देखिए, भारतीय पर्यटन विकास निगम यानी कि आईटीडीसी के नए अध्यक्ष सह प्रबंध निर्देशक कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है आईटीडीसी के नए अध्यक्ष कौन है? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर है वो है दोस्तों इसमें जी कमलावर्धन। तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मर्तकों का टीला के नाम से जाना जाता है। तो मर्तकों का टीला के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मोहनजोदड़ो को मर्तकों का टीला के नाम से जाना जाता है। आगे देखिए अड़सठ नंबर प्रश्न है, यहाँ पे देखिए आर्यभट्ट थे, तो आर्यभट्ट कौन थे? तो दोस्तों ये गणितज्ञ थे। दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है वो दोस्तों एंजल जलप्रपात है। एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए संवेग एक माप है, तो संवेग किसका एक माप है? तो दोस्तों संवेग है ये गति की मात्रा का एक माप है। संवेग है ये गति की मात्रा का एक माप है। तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जर्मनी की मुद्रा का क्या नाम है? तो यहाँ पे देखिए जर्मनी की मुद्रा का क्या नाम है, तो वो है दोस्तों यहाँ पे देखिए मार्क।
ठीक है, मार्क है ये दोस्तों जनवरी, जर्मनी की मुद्रा का नाम है। चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, दस दिसंबर को मनाया जाता है। दस दिसंबर को क्या मनाया जाता है? तो दोस्तों मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है दस दिसंबर को। आगे देखिए इसमें ऑपरेशन फ्लड का संबंध है, तो ऑपरेशन फ्लड का संबंध है वो किससे है? तो वो है दूध उत्पादन से संबंधित है ऑपरेशन फ्लड का संबंध। एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, शक संवत का अंतिम माह है कौन सा है? शक संवत का अंतिम माह है कौन सा है? तो वो है फाल्गुन। ठीक है, तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए भारत का सर्वोच्च सम्मान है, तो भारत का सर्वोच्च सम्मान दोस्तों भारत रत्न है। कौन सा है? भारत रत्न। एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। छिहत्तर नंबर प्रश्न इसमें देखिए, ऐतिहासिक राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद का अयोध्या में विवादित फैसला सुप्रीम कोर्ट की कितने सदस्यीय बेंच ने सुनाया है? ऐतिहासिक राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद का अयोध्या में विवादित फैसला सुप्रीम कोर्ट की कितने सदस्यीय बेंच ने सुनाया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है पाँच सदस्यीय बेंच ने सुनाया है ये फैसला। तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। सतहत्तर नंबर प्रश्न है, जम्मू कश्मीर की किस झील को इको सेंसिटिव जोन घोषित किया जाएगा? यानी कि जम्मू कश्मीर की किस झील को इको सेंसिटिव जोन घोषित किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें डल झील को। एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ग्यारहवा दो दिवसीय ब्रिक्स सम्मेलन किस जगह पर हुआ? ग्यारहवा दो दिवसीय ब्रिक्स सम्मेलन किस जगह पर हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें ब्राजीलियन में। तो यानी कि दो नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 79 नंबर प्रश्न है, भारत ने वर्ष 2019 में जारी वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में एक सौ बासठ देशों की सूची में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? इनकी भारत ने वर्ष 2019 में जारी वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में एक सौ बासठ देशों की सूची में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सेवेंटी नाइनवा, ठीक है, उनासीवा स्थान है वो इसमें प्राप्त किया है। तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, प्रख्यात यानी कि किस प्रख्यात पत्रकार को 16 नवंबर 2019 को राजा राम मोहन राय राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों 16 नवंबर 2019 को आ, किस प्रख्यात पत्रकार को राजा राम मोहन राय राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है दोस्तों गुलाब कोठारी को। तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें इक्यासी नंबर प्रश्न देखिए टोटल 35 प्रश्न है, ये मैंने आपको भाग ब के करवाए हैं, ठीक है। अब राजस्थान जी के क्वेश्चन सोल्व करेंगे। देखिए लोहागढ़ दुर्ग स्थित है, तो लोहागढ़ दुर्ग कहाँ पर स्थित है? तो ये भरतपुर में है। एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सोपन नामक सॉरी सोपन राजस्थान नामक ग्रंथ के रचनाकार कौन है?
देखिए, स्वपन राजस्थान नामक ग्रंथ के रचनाकार कौन था? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, वो है इसमें पंडित गौरीशंकर हीराचंद ओझा। तो इसमें दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 83 नंबर प्रश्न है, किस शासक का काल सपाद लक्ष का स्वर्णकाल कहलाता है? किस शासक का काल सपाद लक्ष का स्वर्णकाल कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, वो है विग्रहराज चतुर्थ। तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो दोस्तों हल्दी घाटी का युद्ध है ये कब लड़ा गया था? तो पंद्रह में लड़ा गया था ये हल्दी घाटी का युद्ध, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, राजस्थान की एकमात्र मुस्लिम रियासत कौन सी थी? तो राजस्थान की एकमात्र मुस्लिम रियासत कौन सी थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें, वो है इसमें कौन सी? तो वो है टोंक। तीन नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें 86 नंबर प्रश्न है, मतीरे की राड युद्ध कब लड़ा गया? तो ये दोस्तों मतीरे की राड नामक युद्ध है, ये कब लड़ा गया? तो ये लड़ा गया था दोस्तों सोलह ईस्वी में। किस किस के मध्य लड़ा गया था? तो दोस्तों ये नागौर और बीकानेर के मध्य लड़ा गया था। नागौर का शासक था अमर सिंह और बीकानेर का शासक था करण सिंह, इन दोनों के मध्य ही है युद्ध हुआ था मतीरे की राड नामक। तो इसका ए नंबर, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट, मानगढ़ अजबगढ़ स्थित है, तो दोस्तों कहाँ पर है? तो ये स्थित है अलवर में। तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट, घोड़े की मजार स्थित है, तो घोड़े की मजार दोस्तों तारागढ़ अजमेर में स्थित है। घोड़े की मजार याद रखना, घोड़े की मजार है वो कहाँ पर स्थित है? तो तारागढ़ में। आगे देखिए, अश्वमेघ यज्ञ करवाने वाला अंतिम हिंदू शासक कौन था? अश्वमेघ यज्ञ करवाने वाला अंतिम हिंदू शासक कौन था? तो वो था दोस्तों सवाई जयसिंह। तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन भी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए नब्बे नंबर का प्रश्न है, स्तंभों का नगर किसे कहा जाता है? स्तंभों का नगर किसे कहा जाता है? तो ये दोस्तों रणकपुर को कहा जाता है, स्तंभों का नगर, ठीक है। आगे देखिए, कर्मावती या कर्णावती किसकी रानी थी? कर्मावती या कर्णावती किसकी रानी थी? तो ये रानी थी दोस्तों राणा सांगा की। किसकी रानी थी? राणा सांगा की रानी थी। तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान का प्रथम शाखा कब हुआ था? तो राजस्थान का प्रथम शाखा हुआ था दोस्तों 1301 ईस्वी में, ठीक है। तो इसका एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। रणथंभौर पर आक्रमण किया था किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने। आगे देखिए, मारवाड़ के राठौड़ वंश का संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों मारवाड़ के राठौड़ वंश का संस्थापक माने जाते हैं कौन? राव सिंहा। एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, राजस्थान यानी कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का सूत्रपात राजस्थान में कहां से हुआ?
तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत है वो राजस्थान में नसीराबाद से हुई थी। तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रतिहारकालीन सबसे प्राचीन केंद्र है। प्रतिहारकालीन सबसे प्राचीन केंद्र है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें कौन सा? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है ओसियां। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ओसियां। ठीक है, आगे देखिए इसमें परमहंस मंडली का संबंध किस संप्रदाय से है? परमहंस मंडली का संबंध किस संप्रदाय से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है जसनाथी संप्रदाय। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए परमहंस मंडली का संबंध किस संप्रदाय से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जसनाथी संप्रदाय। इसका राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, सबसे लंबी फड़ लोक देवता की है, तो कौन से लोक देवता की सबसे लंबी फड़ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दोस्तों देवनारायण जी की फड़ है, वो दोस्तों सबसे लंबी फड़ मानी जाती है। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पटवों की हवेली स्थित है, तो पटवों की हवेली कहाँ पर स्थित है? तो ये जैसलमेर में स्थित है दोस्तों पटवों की हवेली। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा जैसलमेर में। नेक्स्ट है, राज्य की सबसे बड़ी बावड़ी स्थित है, तो राज्य की सबसे बड़ी बावड़ी स्थित है तो दोस्तों ये कहाँ पर है? तो ये दौसा में है राज्य की सबसे बड़ी बावड़ी। दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बरसात के देवता कहलाते हैं, तो बरसात के देवता कौन कहलाते हैं? तो मामा देव कहलाते हैं बरसात के देवता। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कच्ची घोड़ी लोक नृत्य प्रसिद्ध है, तो कच्ची घोड़ी लोक नृत्य प्रसिद्ध है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देखिए ये शेखावाटी का प्रसिद्ध लोक नृत्य है कच्ची घोड़ी। ठीक है, तो इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, घूमर नृत्य किया जाता है, तो दोस्तों घूमर नृत्य किसके द्वारा किया जाता है? तो ये किया जाता है दोस्तों भीलों द्वारा घूमर नृत्य किया जाता है। एक नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान में सर्वप्रथम दास प्रथा पर रोक लगाने वाली रियासत थी, तो सर्वप्रथम दास प्रथा पर रोक लगाने वाली रियासत है वो कौन सी थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कोटा बूंदी। ठीक है, कोटा बूंदी ने, कोटा बूंदी रियासत ने सबसे पहले दास प्रथा को, दास प्रथा पर रोक लगाई थी, तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, मेथेरन कला का संबंध है, तो दोस्तों मेथेरन कला का संबंध है वो किससे है? तो वो है बीकानेर से है दोस्तों मेथेरन कला का संबंध है। आगे देखिए, आरटीडीसी की स्थापना कब की गई थी? तो आरटीडीसी की स्थापना है ये दोस्तों कब की गई थी? तो उन्नीस सौ उनासी में आरटीडीसी की स्थापना की गई थी। तीन नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, नड़ वाद्य यंत्र है, तो यहाँ पे देखिए नड़ वाद्य यंत्र है, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है सुशीर वाद्य यंत्र है ये। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, तगड़ी आभूषण है, तो यहाँ पे जो तगड़ी आभूषण है ये दोस्तों कमर का आभूषण है, तगड़ी आभूषण, तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, तगड़ी आभूषण कमर का आभूषण है ये। आगे देखिए, नाहटा संग्रहालय स्थित है, तो नाहटा संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो ये सरदार शहर में स्थित है दोस्तों नाहटा संग्रहालय, दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, पारा नगर किसे कहा जाता है? पारा नगर किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है दोस्तों पाली को, पाली को पारा नगर कहा जाता है, तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, धनपतियों का नगर कहलाता है, धनपतियों का नगर कौन सा कहलाता है? तो ये कहलाता है दोस्तों फतेहपुर। कौन सा कहलाता है? फतेहपुर है ये दोस्तों धनपतियों का नगर कहलाता है। तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, मारवाड़ी भाषा की प्रथम व्याकरण किसने लिखी थी? मारवाड़ी भाषा की प्रथम व्याकरण है वो किसने लिखी थी? तो दोस्तों सीताराम लालस ने, सीताराम लालस ने मारवाड़ी भाषा की प्रथम व्याकरण लिखी थी, तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान में नेहड़ के नाम से जाना जाता है, तो दोस्तों राजस्थान में नेहड़ के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सांचौर के आसपास का जो क्षेत्र है, सांचौर के आसपास का जो क्षेत्र है वो नेहड़ के नाम से जाना जाता है। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राज्य में सर्वाधिक आर्द्रता किस माह में होती है? राज्य में सर्वाधिक आर्द्रता किस माह में होती है? तो ये होती है दोस्तों अगस्त माह में, तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अगस्त माह में। आगे देखिए, सर्वाधिक शुष्क महीना कौन सा है? सर्वाधिक शुष्क महीना कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें कौन सा है? तो वो है अप्रैल। तीन नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अप्रैल। आगे देखिए, भाखड़ा बांध को एक चमत्कारी विराट वस्तु की संज्ञा किसने दी थी? भाखड़ा बांध को एक चमत्कारी विराट वस्तु की संज्ञा किसने दी थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है, तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान के पश्चिमी रेतीली में, राजस्थान के पश्चिमी रेतीले मैदान के कितने क्षेत्र में बालू का स्तूप है? राजस्थान के पश्चिमी रेतीले मैदान के कितने क्षेत्र में बालू का स्तूप है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है साठ प्रतिशत। चार नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, साठ प्रतिशत। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा बांध राजस्थान के, राजस्थान से बाहर है? तो यहाँ पे देखिए, जो गांधी सागर बांध है ये मध्य प्रदेश में है, बाकी जवाहर सागर, माही बजाज सागर और उम्मेद सागर ये तीनों के तीनों राजस्थान में हैं। तो इस प्रश्न का दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान की दूसरी सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? राजस्थान की दूसरी सबसे ऊंची पर्वत चोटी है वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों इसमें शेर। तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, शेर।
आगे देखिए, शेखावाटी भूभाग के कुओं का स्थानीय नाम है। शेखावाटी भूभाग के कुओं का स्थानीय नाम क्या है? तो वो है दोस्तों इसमें जोहड़। तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जोहड़। आगे देखिए 120 नंबर प्रश्न है, राजस्थान का कौन सा जिला, राजस्थान का कौन सा जिला राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में शामिल है? राजस्थान का कौन सा जिला राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में शामिल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें अलवर। तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए 121 नंबर प्रश्न है, वर्तमान राजस्थान मंत्री परिषद में कितनी महिला शामिल है? वर्तमान राजस्थान मंत्री परिषद में कितनी महिला शामिल है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एक महिला शामिल है, एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री के प्रमुख आर्थिक सलाहकार कौन है? मुख्यमंत्री के प्रमुख आर्थिक सलाहकार कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है गोविंद शर्मा। ठीक है, तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, समग्र शिक्षा अभियान यानी कि समसा के निर्देशक कौन है? देखिए समग्र शिक्षा अभियान यानी कि समसा के निदेशक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें अभिषेक भागोटिया। अभिषेक भागोटिया, तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भारत में पहली बार अंतर, अंतर्राष्ट्रीय आर्मी स्काउट मास्टर्स प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ पर किया गया? भारत में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय आर्मी स्काउट मास्टर्स प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यह है जैसलमेर में किया गया। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा जैसलमेर। 125 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए राजस्थान में पहली निम्न में से किस परियोजना में फुहारा सिंचाई व्यवस्था को अनिवार्य किया गया है? तो दोस्तों किस परियोजना में फुहारा सिंचाई व्यवस्था को अनिवार्य किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है नर्मदा केनाल परियोजना। नर्मदा केनाल परियोजना में दोस्तों फुहारा सिंचाई व्यवस्था की गई है। तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। राजस्थान के दो जिले, एक तो जालोर और एक बाड़मेर, इस नर्मदा केनाल परियोजना से लाभान्वित जिले हैं। ठीक है, तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। अब देखिए, अब अपन पंद्रह प्रश्न है वो दोस्तों कंप्यूटर के करेंगे। देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य क्या है? तो दोस्तों सीधा सा है, ऑपरेटिंग सिस्टम का क्या कार्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए मेमोरी प्रबंधन, निवेश निर्गत प्रबंधन, डेटा प्रबंधन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी ये कार्य हैं ऑपरेटिंग सिस्टम के। आगे देखिए, 127 नंबर प्रश्न है, किस टेबल में ऑपरेटिंग सिस्टम फाइलों की जानकारी रखता है? किस टेबल में ऑपरेटिंग सिस्टम फाइलों की जानकारी रखता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है दोस्तों फाइल एप्लीकेशन टेबल में, फाइल एप्लीकेशन टेबल में। तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, फाइल सिस्टम एनटीएफएस का पूर्ण रूप क्या है? फाइल सिस्टम एनटीएफएस का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका पूर्ण रूप हो जाएगा दोस्तों new technology file system, new technology file system, एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जीयूआई का पूर्ण रूप क्या है? जीयूआई का पूर्ण रूप क्या है? तो वो है graphical user interface, graphical user interface. तो इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है, सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है तो ये है दोस्तों एम एस डोस। तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, एम एस डोस। आगे देखिए, एक ऑपरेटिंग सिस्टम का प्राथमिक कार्य है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम का प्राथमिक कार्य है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों प्रोसेसर मैनेजमेंट, प्रोसेसर मैनेजमेंट। तीन नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, डीओएस यानी कि डीओएस ऑपरेटिंग सिस्टम किस फॉर्मेट को सपोर्ट करता है? तो दोस्तों कौन से फॉर्मेट को सपोर्ट करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें सी यू आई फॉर्मेट को, ठीक है, सी यू आई फॉर्मेट को। तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, लाइनक्स का विकास किसने किया था? लाइनक्स का विकास है वो किसने किया था? तो ये किया था दोस्तों लिनस टारवाल्डस, लिनस टारवाल्डस ने 1911 में लाइनक्स का विकास किया था। एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का हार्ट किसे कहा जाता है? लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का हार्ट किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कर्नेल को कहा जाता है। तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कंप्यूटर सिस्टम के स्टार्ट होने की प्रोसेस कहलाती है। कंप्यूटर सिस्टम के स्टार्ट होने की प्रोसेस कहलाती है, तो दोस्तों क्या कहलाती है वो? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बूटिंग कहलाती है। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा बूटिंग। आगे देखिए, कंप्यूटर सिस्टम को रीस्टार्ट करने की प्रोसेस को किस नाम से जाना जाता है? कंप्यूटर सिस्टम को रीस्टार्ट करने की प्रोसेस को किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों वो है वार्म बूटिंग के नाम से जाना जाता है। एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर है वार्म बूटिंग के नाम से। एक सौ सैंतीस नंबर प्रश्न है, ऑपरेटिंग सिस्टम के प्रमुख कार्य हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम के प्रमुख कार्य हैं वो कौन-कौन से हैं? तो देखिए, memory management, processor management, CPU प्रबंधन, इनपुट आउटपुट प्रबंधन, प्रोसेस मैनेजमेंट, सुरक्षा प्रबंधन, डिस्क प्रबंधन, फाइल प्रबंधन, ये सभी कार्य हैं, ये ऑपरेटिंग सिस्टम के कार्य हैं। तो इसका चार नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, उपरोक्त सभी। आगे देखिए, कंप्यूटर से डिलीट किया गया डाटा कहाँ स्टोर हो जाता है? तो दोस्तों कहाँ पर हो जाता है ये? तो ये कहाँ पर स्टोर हो जाता है? तो रिसाइकल बिन में, रिसाइकल बिन में दोस्तों ये कंप्यूटर से डिलीट डाटा है वो स्टोर हो जाता है। दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए वन थर्टी नाइन नंबर प्रश्न है, ऑपरेटिंग सिस्टम को किस और नाम से जाना जाता है? ऑपरेटिंग सिस्टम को दोस्तों सिस्टम सॉफ्टवेयर के नाम से जाना जाता है। एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, विंडो के नीचे बनी पट्टी क्या कहलाती है? विंडो के नीचे बनी पट्टी क्या कहलाती है? तो दोस्तों टास्क बार कहलाती है वो। दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर टास्क बार। आगे देखिए 141 नंबर प्रश्न है। अब अपन जो 10 प्रश्न है वो दोस्तों बाल एवं महिला अपराध से संबंधित पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसमें देखिए, भारत में 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करने को मौलिक अधिकार बनाया गया है। तो दोस्तों आप सभी को पता है छियासीवां संविधान संशोधन, ठीक है, छियासीवां संविधान संशोधन वर्ष 2010 में यह हुआ था, ठीक है, और उस समय मौलिक अधिकार बनाया गया था ये 14 वर्ष से कम बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करने का मौलिक अधिकार बनाया गया था 2002 में। दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भारत में निःशुल्क एवं अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा से संबंधित संविधान संशोधन कौन सा है? तो दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था छियासीवां संविधान संशोधन 2002, तो इसमें दो, दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भारत में निःशुल्क एवं अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा से संबंधित प्रावधानों को किन किन अनुच्छेदों में जोड़ा गया है? भारत में निःशुल्क एवं अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा से संबंधित प्रावधानों को किन किन अनुच्छेदों में जोड़ा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन कौन से अनुच्छेदों में? तो दोस्तों अनुच्छेद 21 ए और इक्यावन ए में ये जोड़ा गया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, संविधान के किस अनुच्छेद में 14 वर्ष या कम आयु के बच्चों को किसी कारखाने, खान एवं अन्य खतरनाक उद्योगों के नियोजन पर प्रतिबंध लगाया गया है? तो दोस्तों कौन से अनुच्छेद में ये प्रतिबंध लगाया गया है? 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को किसी कारखाने में काम करने पर प्रतिबंध लगाया गया है, तो ये लगाया गया है दोस्तों अनुच्छेद 24 के अंतर्गत, तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? ये लागू हुआ दोस्तों 11 सितंबर 2005 को। कब? 11 सितंबर 2005 को ये लागू हुआ था। आगे देखिए इसमें 146 नंबर प्रश्न है, बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 कब लागू हुआ? बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 कब लागू हुआ? तो ये लागू हुआ दोस्तों 10 जनवरी 2007 को। 10 जनवरी 2007 को। चार नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 के अंतर्गत जिला न्यायालय के अंतर्गत कौन सा न्यायालय माना जाएगा? यानी कि बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 के अंतर्गत जिला न्यायालय के अंतर्गत कौन सा न्यायालय माना जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दोस्तों पारिवारिक न्यायालय। ठीक है, तीन नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बाल विवाह होने पर विवाह बंधन में बंधने वाले बालक या बालिका की प्रार्थना पर कार्यवाही, क्या कार्रवाई की जा सकती है? तो यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है। बाल विवाह होने पर विवाह बंधन में बंधने वाले बालक या बालिका की प्रार्थना पर क्या कार्रवाई की जा सकती है? तो दोस्तों देखिए क्या कार्रवाई की जा सकती है, तो वो है विवाह का शून्यकरण। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, विवाह का शून्यकरण किया जा सकता है। आगे देखिए, बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 के अंतर्गत विवाह के शून्यकरण का आवेदन किस न्यायालय में किया जा सकता है? तो किस न्यायालय में किया जा सकता है? तो ये किया जा सकता है दोस्तों जिला न्यायालय में। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए, बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 के अंतर्गत बाल विवाह प्रतिषेध अधिकारी कौन हो सकता है? तो बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 के अंतर्गत बाल विवाह प्रतिषेध अधिकारी कौन हो सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है तहसीलदार। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये दोस्तों अब अपन जीके के क्वेश्चन तो कर लिए, अब अपन रीजनिंग के क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, एक से लेके 45 तक अब अपन रीजनिंग के क्वेश्चन करेंगे। अपन ने दोस्तों तीन पार्ट कर ली, चार पार्ट कर लिए हैं। ठीक है, कंप्यूटर भी पढ़ लिया है, ठीक है, महिला एवं बाल संरक्षण से संबंधित भी पढ़ लिया है, ठीक है, अपराध से संबंधित, और भाग ब भी पढ़ लिया, राजस्थान जीके भी पढ़ लिया। ठीक है, अब अपना सिर्फ रीजनिंग बचा है। रीजनिंग के क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्न श्रृंखला में अगला पद क्या होगा? निम्न श्रृंखला में अगला पद क्या होगा? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, पाँच, दस, छब्बीस, पाँच सौ बीस, एक सौ बाईस, एक सौ सत्तर, तो कौन सा हो जाएगा यहाँ पे देखिए, तो देखिए पाँच का स्क्वायर प्लस एक, एक को छोड़ के एक के, ठीक है, तो कितना होता है छब्बीस। ठीक उसी प्रकार दस का स्क्वायर, ठीक है, दस कैसे आए ये बताना है अपने को। ठीक है, दोबारा देखिए इसमें ऐसे तो छब्बीस तो आ जाएगा लेकिन आगे नहीं आएगा। तो यहाँ पे देखिए पाँच कैसे आए, तो पाँच है ये देखिए दो का स्क्वायर प्लस एक करें तो अपने यहाँ पे पाँच आ गए। दोबारा देखिए दस में, ठीक है, दूसरे नंबर पे दस में देखिए तो ये तीन का स्क्वायर प्लस एक करें तो दस हो जाएगा। आगे देखिए इसमें ये पाँच का स्क्वायर प्लस एक छब्बीस, फिर आगे देखिए दोस्तों इसमें सात का स्क्वायर प्लस एक, सात का स्क्वायर प्लस एक, तो ये पचास ही है, ठीक है, ये पाँच सौ बीस नहीं, ये पचास है, तो ये यहाँ पे पचास, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आ, कितना सात हो गया, तो अब देखिए ग्यारह का स्क्वायर प्लस एक तो कितना हो जाएगा एक सौ बाईस। अब ठीक आगे देखिए तेरह का स्क्वायर यानी कि एक सौ उनहत्तर प्लस एक, एक सौ सत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब आगे देखिए इसमें सत्रह, सत्रह का स्क्वायर कितना होता है टू एटी नाइन प्लस एक यानी कि दो सौ नब्बे, इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि सिर्फ इसमें दोस्तों अभाज्य संख्याओं का स्क्वायर करके एक प्लस किया गया है, ठीक है, समझ में आ गया। अभाज्य संख्याओं का दोस्तों इसमें वर्ग किया गया है, ठीक है, और फिर एक प्लस किया गया है, तो इसका राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर है। आगे देखिए सेकंड नंबर प्रश्न है, यहाँ पे देखिए एक ये शब्द दे रखा है यहाँ पे, तो इस शब्द में देखिए शब्द में अक्षरों के ऐसे कितने जोड़े हैं जिनमें से प्रत्येक के बीच में उतने ही अक्षर हैं जितने अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार उनमें हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों ई से स्टार्ट करें तो ई एफ जी एच, एक तो ये हो गया दोस्तों, ठीक है, यानी कि ई और एच हो गया। आगे देखिए इसमें बाकी और दोस्तों एक और मिल रहा है यहाँ पे, तो एस टी, यहाँ पे देखिए एस टी एक ये मिल रहा है, तो इसमें दो ही मिलेंगे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें A N B O L Y, A N B O L Y, तो क्या हो रहा है यहाँ पे देखिए ए में एक जोड़ा तो कितना आया बी, और एन में एक जोड़ा तो ओ, एल में एक जोड़ेंगे तो दोस्तों कितना आएगा एम, और वाई में एक जोड़ेंगे तो कितना आएगा जेड, यानी कि एम जेड इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट आगे देखिए मनीष तीन मीटर पूर्व की ओर चलता है, तीन मीटर है ये दोस्तों पूर्व की ओर चल गया साहब। आगे देखिए फिर दाएँ मुड़कर चार मीटर चलता है, ये तीन ये चला, चार ये चला। अब देखिए मनीष के प्रारंभिक व अंतिम बिंदुओं के मध्य कितनी दूरी है, तो ये यानी कि अपने को कर्ण निकालना है, तो कर्ण कैसे निकालेंगे, तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ, प्लस चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा सोलह, ये रूट में है तो टोटल कितना प्लस हो गया ये, ये हो गया दोस्तों पच्चीस, पच्चीस रूट में है ये, ठीक है, तो रूट हटाएंगे तो दोस्तों पाँच मीटर आ जाएगा अपना राइट आंसर, यानी कि जो कर्ण है वो पाँच मीटर होगा। आगे देखिए पाँच नंबर का प्रश्न, एक निश्चित कोड में डबल ई एन ए को ए एन डबल ई लिखा जाता है, तो यहाँ पे देखिए डी डबल ई के ए को क्या लिखा जाएगा, तो यहाँ पे देखिए आप इनको क्या कोड लगा दीजिए, ठीक है, तो कोड लगाओगे तो दोस्तों देखिए इसको उल्टा लिखा गया है, इसको उल्टा लिखा गया है, इसको भी आप उल्टा लिख दीजिए तो क्या होगा इसमें ए के डबल ई डी, तो कहाँ पर है ए के डबल ई डी, तो यानी कि चार नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प दिए गए समूह की सादृश्यता को पूरा करता है। तो यहाँ पे देखिए तीन सात पंद्रह, अब ये तीन सात पंद्रह कैसे आए ये अपने को दोस्तों पता होना चाहिए। ठीक है, सॉरी एक छह नंबर का क्वेश्चन रह गया इसमें। देखिए जी सात नंबर पर है साहब, ई एफ जी, जी सात नंबर पे आता है, गोड छब्बीस पे, तो गुड कितने नंबर पे आएगा, जी आता है वो सात पे, प्लस ओ पंद्रह पे, प्लस पंद्रह, ठीक है, और ये चार, तो पंद्रह दूनी तीस, तीस और चार चौंतीस, चौंतीस और सात कितने हो गए इकतालीस, तो अपना दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसमें इकतालीस। आगे देखिए दोस्तों इसमें सात नंबर का प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प समूह की सादृश्यता को पूरा करता है। तो यहाँ पे देखिए तीन सात पंद्रह, तीन सात पंद्रह दे रखा है, तो यहाँ पे देखिए तीन प्लस चार कितने होते हैं सात, ठीक है। और आगे देखिए दोस्तों इसमें चार और फिर अगले वाले के अंदर आठ का गैप है, फिर आगे आठ का गैप है, ठीक है। तो यहाँ पे ठीक उसी प्रकार इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा, तो इसमें से पाँच और चार नौ, और नौ और आठ कितने होंगे अठारह, सॉरी सत्रह, ठीक है। तो इसमें चार और आठ का गैप आना चाहिए, तो ये इसमें आ रहा है, तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे आठ नंबर का प्रश्न है, उस विकल्प को चुनिए जो सादृश्यता को पूरा करता है, उस विकल्प को चुनिए जो सादृश्यता को पूरा करता है। तो यहाँ पे देखिए कीट मक्खी स्तनपायी, कीट मक्खी स्तनपायी, तो यहाँ पे देखिए जिस प्रकार मक्खी एक कीट है उसी प्रकार मानव भी एक स्तनपायी है, तो इसका राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए नाइन नंबर प्रश्न है, श्रृंखला को पूरा कीजिए बारह छत्तीस अस्सी एक सौ पचास दो सौ बावन। देखिए यहाँ पे बारह कैसे आए ये अपने को निकालना पड़ेगा। तो देखिए दो का क्यूब प्लस दो का स्क्वायर, दो का क्यूब प्लस दो का स्क्वायर, तो कितने आ जाएंगे बारह, ठीक है। दो का क्यूब कितना आठ और दो का स्क्वायर चार, यानी कि कितने हो गए बारह, ठीक है। छत्तीस कैसे आए, तो देखिए तीन का क्यूब प्लस तीन का स्क्वायर छत्तीस आ जाएंगे, चार का स्क्वायर सॉरी सॉरी चार का क्यूब प्लस चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा, अस्सी आ जाएगा, चौंसठ और सोलह अस्सी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे पाँच का स्क्वायर प्लस सॉरी पाँच का क्यूब प्लस पाँच का स्क्वायर, तो 125 प्लस 25 150। अब देखिए छः का स्क्वायर तो ये हो ही गया, अब सात का स्क्वायर होगा दोस्तों कितना, तो देखिए तीन सौ तियालीस तो ये हो गया, प्लस उनचास करेंगे तो तीन सौ तियालीस प्लस उनचास कितने हो जाएंगे, तो वो हो जाएंगे दोस्तों इसमें तीन सौ बानवे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर तीन सौ बानवे। इसमें देखिए निम्न प्रश्न आकृति में कितने त्रिभुज हैं, तो कितने त्रिभुज हैं, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों एक दो तीन चार पाँच, पांच त्रिभुज तो दोस्तों आपको ये सीधे से दिख गए होंगे, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों देखिए ए ये वाला, ठीक है, ये वाला, ये वाला और एक है ये वाला, तो टोटल चार ये, तो यानी कि पाँच और चार नौ और दो दोस्तों इसमें बड़े बनने वाले हैं, तो इसमें ये वाले, ठीक है, एक ये और एक ये, तो टोटल हो गए दोस्तों इसमें बारह त्रिभुज होंगे, ठीक है। तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, यदि 30 जून 1980 को शुक्रवार था तो सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को कौन सा सप्ताह होगा? यदि 30 जून उन्नीस सौ नवासी को शुक्रवार, सॉरी 30 जून 1980 को शुक्रवार था तो सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को सप्ताह का कौन सा दिन होगा? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, इसको तो आपको सोल्व करना पड़ेगा, ठीक है। 30 जून 1980 को शुक्रवार था, ठीक है, तो 30 जून उन्नीस सौ तिरानवे तक विषम दिनों की संख्या है वो अपने को ज्ञात करनी पड़ेगी कि कितनी विषम दिनों की संख्या होगी। फिर दोस्तों अपने को इसमें वो कोड आते हैं, वो कोड लगाने पड़ेंगे। तो ये एक क्वेश्चन है वो आप सोल्व कर लेना। इसका राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, वो है इसमें दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, वो है शुक्रवार, यानी कि 17 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को, ठीक है दोस्तों शुक्रवार था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, घंटे वाली सुई 10 मिनट में कितनी डिग्री चलती है? तो घंटे वाली सुई 10 मिनट में कितनी डिग्री चलती है, तो या, यानी कि एक घंटे में घंटे वाली सुई 30 डिग्री का कोण बनाती है, ठीक है। तो यानी कि एक मिनट में घूमती है वो है आधा डिग्री, तो दोस्तों 10 मिनट में कोण कितना बनाएगी, 5 डिग्री का, तो इसमें 4 नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 13 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए चार लोग एम एन ओ पी ताश खेल रहे हैं, ठीक है, ताश खेल रहे हैं साहब चार जने। देखिए एम एन ओ पी ताश खेल रहे हैं, एम दाई और, पहले मैं चार बना देता हूँ, एक दो बॉक्स बना देता हूँ, ठीक है, ताश में बॉक्स बनेगा। तो यहाँ पे देखिए ये अपना बॉक्स है, ये ताश खेल रहे हैं साहब, आमने सामने रह के ताश खेलते हैं। देखिए एम दाईं ओर है एन के, एम दाईं ओर है एम एन के, यानी कि एन यहाँ पे है तो एम यहाँ पर है, ठीक है। देखिए अब आगे पी बाईं ओर है ओके, पी है ये बाईं ओर है ओके, तो निम्न में से कौन जोड़ीदार है? तो यहाँ पे देखिए ओ और एन तो जोड़ीदार है और एम और पी जोड़ीदार है, तो यहाँ पे देखिए दो नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें एम पी और दोस्तों ओ एन ये दोनों जोड़ीदार है। नेक्स्ट है, तो इसमें चौदह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए यदि रेल को बस, बस को ट्रैक्टर, ट्रैक्टर को कार, कार को स्कूटर तथा स्कूटर को साइकिल कहा जाए तो खेत की जुताई के लिए इनमें से क्या प्रयोग में लाया जाएगा? तो दोस्तों खेत की जुताई के लिए अपन ट्रैक्टर को प्रयोग में लाएंगे, ठीक है। और ट्रैक्टर को दोस्तों कार कहा गया है तो सीधा सा है अपन कार प्रयोग में लेंगे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें पंद्रह नंबर का प्रश्न है, ब्यूटीफुल को दोस्तों यहाँ पे ये कोड लिखा गया है, ठीक है। अब इसमें आपको दिख रहा होगा कि ब्यूटीफुल को इसमें C D O G H J K M N लिखा गया लिखा गया है। तो एल ई ए एफ, तो ये एल ई ए एफ है, ये ब्यूटीफुल में से ही शब्दों को निकाल के बनाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एल का कोड क्या है, तो देखिए ब्यूटीफुल के अंदर लास्ट का अक्षर है वो एल है, और इसके इसका कोड देख देख लीजिए सामने, इसके लास्ट वाला अक्षर कौन सा है, एन है, तो यानी कि एल का कोड कौन सा हो जाएगा, एन। तो यहाँ पे देखिए एन डी ओ के, ये अपना राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें क्यू दो तीन एल आठ ई सी बारह सत्रह बी, तो यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा वो अपने को इसमें बताना है। तो देखिए क्यों है वो कितने नंबर पे, तो ये दोस्तों यहाँ पे क्यों सत्रह नंबर पे आता है, ठीक है, क्यों सत्रह नंबर पे, तो तीन नंबर पे दोस्तों कौन आता है, तो सी आता है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए आठ नंबर पर, आठ नंबर पर क्या आता है, ठीक है, तो दोस्तों आप सभी को पता है आठ नंबर पे क्या आता है, एच आता है, क्या आता है, एच। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए क्यू माइनस सत्रह और तीन माइनस सी, तो यहाँ पे देखिए आठ माइनस इसमें कितना चार, यानी कि दो माइनस बी एल बराबर बारह, तो ई पाँच नंबर पे है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें देखिए ये यहाँ पे ई है वो कितने नंबर पे आता है, पाँच नंबर पे, तो ये आ जाएगा इसमें पाँच, ठीक है, और यहाँ पे ऊपर आ जाएगा दोस्तों इसमें चार, ठीक है, तो ये आठ में से यानी कि आठ में से चार माइनस हो जाएंगे इसमें, तो इसमें चार बच जाएंगे, ठीक है, तो इसमें चार पाँच इसका राइट आंसर हो जाएगा, दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए सत्रह नंबर प्रश्न, इसमें देखिए दोस्तों कुछ नहीं करना, सामने जो है उसका स्क्वायर कर दो, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, ठीक है, तो नौ आएगा इसमें, तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए निम्नलिखित श्रृंखला में से निम्नलिखित श्रृंखला में रिक्त स्थान में कौन सी संख्या आएगी, तो रिक्त स्थान में अपने को संख्या बतानी है, कौन सी संख्या आएगी, सोलह, पच्चीस, छत्तीस, यानी कि चार पाँच छः सात, तो यहाँ पे सात का स्क्वायर कितना होता है उनचास, तो अपना दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सुधीर का कक्षा में ऊपर से सातवां तथा नीचे से अट्ठाईसवां स्थान है, तो कुल विद्यार्थी कितने हैं, तो दोस्तों सीधा सा है सात और अट्ठाईस कितने होते हैं, पैंतीस में से एक कम कर दो, चौंतीस अपना राइट आंसर हो जाएगा, एक नंबर ऑप्शन, ठीक है, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर कौन सा हो जाएगा बताइए दोस्तों, चौंतीस, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, एक तस्वीर दिखाते हुए महिला कहती है कि इस आदमी के बेटे की बहन, इस आदमी के बेटे की बहन मेरी सास है, उस महिला के पति का तस्वीर वाले आदमी से क्या संबंध है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों सीधा सा है, आप डायग्राम बना के भी कर सकते हैं, ठीक है, और वैसे भी मैं आपको इसमें डायरेक्ट बता देता हूँ, आप डायग्राम बना के इसको सोल्व कर लेना। इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है नाती लगेगा, ठीक है, क्या लगेगा, नाती, एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए ए बी का भाई है, ए है वो क्या है, ए है ये क्या है, बी का भाई है। सी डी की बहन है, सॉरी सी ई की बहन है, सी है, सी ई की क्या है, बहन, ठीक है, ये बहन है। अब देखिए आगे, ई ए की पुत्री है, ई है वो क्या है, ए की पुत्री है, तो ये सब ये इसकी ई ए की पुत्री है, तो यानी ये भी इसमें क्या है, फीमेल है, ठीक है। आगे देखिए तो इसमें देखिए सीधा सब क्या पूछा गया है, डी ई का भाई है, डी है वो ई का भाई है, तो डी है वो क्या है, ई का भाई है, यानी कि इसमें डी अकेला भाई है और सी और ई ये दोनों इसकी बहनें हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए क्या पूछा है इसने, डी की बुआ कौन है, तो डी की बुआ दोस्तों इसमें देखिए बी लगेगी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है इसमें कौन सा बताइए, तो सी डी की इसमें क्या लगेगी, बुआ लगेगी, ई की भी बुआ लगेगी, ठीक है। तो इसमें देखिए क्या पूछा गया है, सी, दोबारा देखिए इसमें सी और ई, सी ई की बहन है, डी ई का भाई, डी है ये क्या है, ये ई का भाई है, ठीक है। तो यह क्या है, ई ए की पुत्री है, ई है वो ए की पुत्री है, तो डी की बुआ कौन है, तो डी की बुआ है वो दोस्तों बी बनेगी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें चार नंबर का ऑप्शन, इनमें से कोई नहीं। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा चित्र जज, चोर और अपराधी को दर्शाता है, तो जज, चोर और अपराधी को दर्शाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है देखिए कौन सा डायग्राम, तो देखिए चोर अपराधी वर्ग में आता है जबकि जज है वो इसमें नहीं आता, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। ते, तेईस नंबर प्रश्न है इसमें देखिए, असामाजिक तत्वों, जेब कतरों और स्मगलर, तो ये दोनों जेब कतरे और स्मगलर ये दोस्तों किस में आते हैं, असामाजिक तत्वों में आते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, एक घड़ी बारह बजकर चालीस मिनट का समय दिखा दर्शाती है, घंटे वाली सुई मिनट वाली सुई के मध्य बनने वाले कोण डिग्री में बताना है। तो दोस्तों कितने डिग्री का कोण बनेगा इसमें, तो देखिए तो इसमें चालीस इंटू ग्यारह बटे दो माइनस बारह इंटू तीस ये कर लीजिए, तो दोस्तों एक सौ सॉरी तीन सौ साठ माइनस एक सौ चालीस हो जाएगा, तो इसमें दो सौ बीस डिग्री का कोण बनाएगी, तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, एक घड़ी तीन समय तीन बजे का समय दर्शा रही है, घंटे की सुई 135 डिग्री घूमने के बाद समय क्या होगा, तो दोस्तों फिर समय क्या होगा, तो देखिए घंटे में 30 डिग्री का कोण बढ़ता है, तो दोस्तों 135 डिग्री बराबर साढ़े चार घंटे, ठीक है, तो दोस्तों तीन से चार घंटे तीस मिनट, तो यानी कि दोस्तों इसमें सात बजकर तीस मिनट होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, यहाँ पे देखिए ये प्लस माइनस वाले निशान है वो आप लगा के इस प्रश्न को आसानी से सोल्व कर सकते हो। ठीक है, ये कोई हार्ड क्वेश्चन नहीं है, आसानी से भागू जोबा, सबसे पहले भाग कर लेना, फिर गुणा कर लेना, फिर जोड़ कर लेना, फिर बाकी कर देना। इसका राइट आंसर हो जाएगा सतहत्तर। ठीक है, अगला क्वेश्चन भी सेम टू सेम ऐसे ही है, एल का अर्थ इंटू एम का अर्थ भाग, ठीक है, तो यहाँ पे जहाँ पे जो जो अक्षर दे रखे हैं उनके स्थानों पर दोस्तों आपको चिन्ह लगाना है। ठीक है, और चिन्ह लगा के और फिर दोस्तों भागू जोबा कर लेना, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें बारह आएगा, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न इसमें देखिए ब्लेड, ब्लेड को क्या लिखा है, तो यहाँ पे देखिए ए जे जेड बी डी, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए तो इसमें ग्लोब को क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों इसमें एक पर सबसे पहले एक माइनस किया, फिर दोस्तों माइनस दो किया, फिर माइनस एक किया, फिर माइनस दो किया, फिर माइनस एक किया। ठीक उसी प्रकार देखिए इसमें जी में एक माइनस किया तो इसमें एफ आ जाएगा। ठीक है, जे में सॉरी एल में दो माइनस किया तो दोस्तों जे आ जाएगा। ठीक है, और ओ में एक माइनस किया तो एन आ जाएगा, और बी में दो माइनस किया तो जेड आ जाएगा, और ई में एक माइनस किया तो दोस्तों डी आ जाएगा। ठीक है, तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें यदि किसी कूट भाषा में ऑप्शन को दोस्तों यू के एक्स एफ क्यू एम लिखा जाता है तो उसी भाषा में चॉइस को क्या लिखा जाएगा, तो दोस्तों चॉइस को क्या लिखा जाएगा, इसमें देखिए इसमें आपको कुछ नहीं करना, इसमें छः पाँच चार तीन दो एक का गैप बन रहा है और वो बन रहा है प्लस माइनस प्लस माइनस, यानी कि प्लस के छः माइनस के पाँच प्लस के चार माइनस के तीन प्लस के दो माइनस का एक, ये सूत्र लग रहा है इसमें। और ये सूत्र लगाओगे तो दोस्तों I C S F E D इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, यानी कि एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। आगे देखिए यहाँ पे तीस नंबर प्रश्न है, अपने को बताना है कि विषम कोण होगा इसमें, कोण वर्ग त्रिभुज पंचभुज। तो यहाँ पे देखिए कोण इसका राइट आंसर हो जाएगा, एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए अन्य सभी है वो बंद ज्यामिति है, संरचनाएं हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है नगण्य ज्यादा इसमें देखिए अत्यल्प, तुच्छ, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें ज़्यादा, तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। अन्य सभी कमी दर्शाने वाले शब्द हैं। आगे देखिए हत्या, अपहरण, जानलेवा, खून करना, तो यहाँ पे देखिए अपहरण को छोड़ के बाकी तीनों है ये दोस्तों मृत्यु से संबंधित हैं, तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अकबर चार मील उत्तर की ओर चला, अकबर है ये चार मील है वो उत्तर की ओर चला, ये मैंने अकबर को यहाँ से चार मील उत्तर की ओर चला दिया, ठीक है। बाएं मुड़कर छः मील चला, ठीक है, बाएं मुड़कर दोस्तों यहाँ से नीचे चला देता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा पूरा जाएगा डायग्राम, ये देखिए यहाँ पे, ठीक है। तो ये चार मीटर, चार मील मैंने ऊपर चला दिया, फिर बाएं मुड़कर ये छः मील चलता है, यानी कि ये छः मील चल गया, ठीक है। अब देखिए फिर दाएं मुड़कर ये चार मील चला, तो दाएं मुड़कर फिर ये चार मील चला, ठीक है। अब देखिए वह प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है, तो प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है, तो यहाँ पे दोस्तों वही वाला सीन हो गया इसमें, ठीक है। तो ये तीन का और ये चार का, तो ये दोस्तों ये बनेगा कितने का, तो ये पाँच का बनेगा, यानी कि कर्ण अपने को ज्ञात करना है, ठीक है। तो तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर रूट में होगा ये, ठीक है। तो यानी कि पच्चीस रूट, तो सॉरी रूट में पच्चीस आएगा तो इसका पाँच इसका राइट आंसर आ जाएगा, दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए एक व्यक्ति पूर्व की ओर दो किलोमीटर चलता है, तो ये पूर्व की ओर दो किलोमीटर चल गया, ठीक है। फिर बाएं मुड़कर दो किलोमीटर चलता है, ये वापस दो, दो किलोमीटर चल गया, फिर बाएं मुड़कर दो किलोमीटर चलता है तो ये वापस दो किलोमीटर चल गया। और अब वह किस दिशा में मुंह किए हुए है, तो दोस्तों ये पश्चिम दिशा में मुंह किए हुए है, दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए पैंतीस नंबर प्रश्न, एक कक्षा में करण ऊपर से सातवां है, वह श्याम नीचे से अठारवा, यदि रहीम श्याम से दो श्रेणी ऊपर है, वह करण से पंद्रह श्रेणी नीचे है, तो कक्षा में कुल छात्र कितने हुए, तो कक्षा में कुल छात्र है वो कितने हुए। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो आपको ये पता लगाना है कि यहाँ रहीम जो श्याम से दो श्रेणी ऊपर है, इसलिए रहीम का नीचे से कौन सा स्थान होगा, बीसवां स्थान होगा, जबकि रहीम करण से पंद्रह स्थान नीचे है, इसलिए रहीम का ऊपर से बाईसवां स्थान होगा, ठीक है। और बाईस में से अपन एक माइनस कर देंगे तो दोस्तों कितना बच जाएगा, इक्कीस, ठीक है। तो दोस्तों देखिए इसलिए रहीम का ऊपर से बाईसवां स्थान होगा, और यहाँ पे देखिए रहीम के दोनों तरफ स्थानों का योग कितना हो जाएगा, तो दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, तो देखिए बीस और इक्कीस कितना होता है, इकतालीस, तो अपना राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीन नंबर का ऑप्शन इकतालीस। आगे देखिए के एम, फिर आगे क्यू एस दे रखा है, तो यहाँ पे देखिए के एल बीच में खा गया, ठीक है, एम दे दिया, फिर एन खा गया, तो यहाँ पे ओ आएगा फिर, ठीक है, तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए भिन्न अक्षर क्रम को छांटिए, तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि A D G J, A D G J, तो दोस्तों इसमें चार का अंतर है सभी के अंदर, बाकी और किसी के अंदर चार का अंतर नहीं है, तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। इसमें चार का अंतर नहीं है, बाकी सभी में चार का अंतर है। A D A B C D, यानी कि इसमें तीन का ही अंतर हुआ शुरुआत शुरुआत में, और बाकी सब के अंदर दोस्तों चार चार का अंतर है सभी अक्षरों के मध्य, ठीक है। आगे देखिए F G H S R Q D E F और टी यू वी, तो यहाँ पे देखिए F G H D E F T U V, तो एस आर क्यू ये गलत दे रखा है दोस्तों, ठीक है, क्यू आर एस होना चाहिए था, दो नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए बस ट्रक, यहाँ पे देखिए बस ट्रक, तो इसी प्रकार दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है तितली कीड़ा। तो देखिए जिस प्रकार बस ट्रक ट्रक देखिए बस ट्रक एक ही वर्ग के हैं, उसी प्रकार तितली कीड़ा भी एक ही वर्ग के हैं, ठीक है। आगे देखिए चांदी लोहा, चांदी लोहा, तो देखिए चांदी लोहा दोनों धातु हैं, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कोवा मैना है, ये दोनों पक्षी हैं, तो इसमें चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ये दोस्तों आपको आ, क्रम में बैठाना है इनको गोले के अंदर, तो आप गोले के अंदर इनको बैठा लेना, मैं इसको डायरेक्ट आपको बता देता हूँ कौन कहाँ बैठेगा, ठीक है। A E C D B F ये बैठेंगे दोस्तों ऐसे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें देखिए दो व्यक्ति एक दूसरे के सम्मुख विकर्णीय बैठे हुए हैं, तो वो बैठे हुए हैं दोस्तों ए और एफ, ठीक है, ए और एफ, ये देखिए आमने सामने है। आगे देखिए बयालीस नंबर प्रश्न, सीमा सीता से छोटी है, सीमा है ये दोस्तों, सीमा है ये सीता से छोटी है, तो ये मैंने सीता आगे लिख दिया, सीमा सीता से छोटी है, सीमा है ये सीता से छोटी है, ठीक है। आगे देखिए रंजना सीता से लंबी है, रंजना है ये सीता से लंबी है, ये रंजना है ये सीता से लंबी है, बिल्कुल सही है। राधा सबसे लंबी है, राधा है ये सबसे लंबी है, तो राधा सबसे लंबी हो जाएगी। अब देखिए यदि बाएं से उन्हें आरोही क्रम में खड़ा किया जाए तो दाएं से दूसरे स्थान पर कौन होगा, तो दाएं से दूसरे स्थान पर दोस्तों इसमें रंजना होगी, तो इसमें चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, देखिए दी गई आकृति में त्रिभुजों की संख्या कितनी है, तो यहाँ पे देखिए त्रिभुजों की संख्या है वो कितनी हो जाएगी, तो देखिए आप गिन लीजिए आराम से बैठ के, टाइम है आपके पास में, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। वो है दोस्तों इसमें टोटल त्रिभुजों की संख्या है वो दोस्तों सोलह हो जाएगी, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह तो ये हो गई और चार और निकल के आ जाएगी, ठीक है। तो ये देखो एक दो और ये तीन और ये चार, ठीक है, हो गई सोलह। तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए यहाँ पे कथन और निष्कर्ष दे रखा है, तो यहाँ पे देखिए सभी लेखक पागल हैं, सभी लेखक हैं वो क्या है, पागल हैं, ठीक है। सभी पागल स्त्रियां हैं, तो सभी पागल है वो स्त्रियां हैं। तो निष्कर्ष में देखिए कुछ पागल लेखक हैं, कुछ पागल हैं वो लेखक हैं, तो दोस्तों बिल्कुल सही बात है, कुछ पागल हैं वो लेखक हैं, ठीक है। सभी स्त्रियां पागल हैं, तो सभी स्त्रियां पागल नहीं है, यानी कि कथन इसमें एक ही सही है। कथन इसमें दोस्तों देखिए कुछ पागल लेखक हैं, कुछ पागल लेखक हैं, तो दोस्तों बिल्कुल सही बात है, कुछ पागल हैं वो लेखक हैं। तो इसमें पहला सही है और दूसरा इसमें गलत है, ठीक है। आगे देखिए निम्नलिखित में से बेमेल छांटिए, तो बेमेल शब्द कौन सा हो जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए कौन एक बंद आकृति है, सॉरी कौन कौन एक बंद आकृति नहीं है और बाकी शेष तीनों है वो बंद आकृति है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर का ऑप्शन, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये दोस्तों मैंने आज आपको जो छठे नंबर का जो राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा का नवीनतम सिलेबस के आधार पर मॉडल पेपर है वो कंप्लीट करवा दिया है। दोस्तों रोजाना आपको मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो मेरे साथ में देना है आपको। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। और अगर आपने पिछली, आ, पिछले पांच मॉडल पेपरों का टेस्ट नहीं दिया है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा राजस्थान पुलिस मॉडल पेपर के नाम से, तो आप वहाँ जाके मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो अवश्य दें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।